बात है क्रैक करने की, मैं आपको सच बता रहा हूँ, सबने मजाक मस्ती में शुरू किया है, तुक्का बैठ गया, गाली देता है, गलत कंटेंट बनाता है, वहां मैं एकदम पूरा टूट जाऊंगा। मैं तवज्जो दिया ही नहीं जाता ना कभी सिनेमा को, उनको पता ही नहीं है क्या चीज़ है।
अब देखिए कुछ नहीं करेगा, ये उठेगा और वीडियो बनाएगा।
एडिट तो हमने 20 मिलियन तक मैंने ही करी, 11 ज्योतिर्लिंग किया मैंने। सोमवार का दिन मैंने ऐसा रखा कि मैं उस दिन रिलैक्स रह के घर पे बैठ के व्रत रख के, एक लड़का ना मेरे गले मिला तो उसने बड़ी तेज चिल्ला के ऐसे कहा, भाई है ये मेरा भाई, ऐसे करके बोला। पीछे से कैमरे से सेम टाइम पर आवाज आ रही है, तो हमारे भी तो हैं, तेरे ही थोड़ी ना है।
Welcome to LOL podcast और आज हमारे साथ है amit bhadana. अमित भाई,
हमें भी आगे बढ़ाना, क्योंकि हमने आपको इसीलिए बुलाया है कि हमें भी आगे बढ़ाना। मैंने सच्ची बोलूं, मैं YouTube वाली कम हूँ थोड़ी, अब भी आई हूँ एक डेढ़ साल से। तो हर्ष ने मुझे बोला amit bhadana, अरे तो मैं कहा कौन? जब मैंने आपको देखा, आपकी तो बच्चन साहब से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। <laughs> सो, बहुत अच्छा लग रहा है भाई कि आज आप हमारे पॉडकास्ट में आए हो।
अमित भाई शुरुआत कैसे हुई आपकी? बिकॉज, uh, मैंने कंटेंट देखा तो आपने शुरुआत छोटे वीडियो से शुरू की और अब दो-दो घंटे की फिल्में बनाते हो। और जब मैंने क्रेडिट्स में देखा तो writer Amit Bhadana, director Amit Bhadana, actor Amit Bhadana.
मैं तो भाई हमेशा से मानता हूँ कि डेस्टिनी का बहुत बड़ा रोल रहता है, कि जिस तरीके से डेस्टिनी आपकी चाहती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं ये इसमें भी बड़ा बिलीव करता हूँ कि पहले से सब कुछ लिखा हुआ है, हम कुछ नहीं कर रहे, हमें ऐसा लगता है कि हम सब नियंत्रण करके बैठे हैं सारी चीज़ों पे, ऐसा है नहीं। थोड़ा सा मैं मानता हूँ मुझे पुश करने में मेरे दोस्तों का बहुत बड़ा हाथ है। दोस्त थोड़ा सा कहते थे तेरा तेरा सेंस ऑफ ह्यूमर, वैसे ही चढ़ा के रखते थे कि तेरा सेंस ऑफ, और मैं क्लास का वो बच्चा रहा जो लास्ट में बैठता था और और जिसे कहते थे कि क्या नाम है, पंच मारते थे पीछे से बैठ बैठ के, और अगर कोई गलती से बोल दे कि नेहा भी हंस गई, पूनम भी हंस गई, तो और अच्छी खुशी लगती थी। मैंने कहा यार कोई तो ऐसी बात बोली है कि नेहा भी हंस रही है, पूनम भी हंस रही है, अब तो बात बनेगी, थोड़ी सी लगेगी। तो मैं पहले डबिंग करता था 2016 में, उसको मैं फेसबुक पे डाल देता था। वो डबिंग इस तरह की होती थी कि जैसे एमिनम कोई गाना गा रहा है, इंग्लिश गाना, उस पर कुछ हरियाणवी या भोजपुरी गाना डाल दिया। वो अब लग ऐसे रहा कि गा एमिनम रहा है, लेकिन एमिनम करा है लगा वे ले तू जब लिपस्टिक बड़े <laughs>
हिले राग आरा डिस्ट्रिक्ट ऐसा हो गया होगा ना।
हाँ ऐसे ही था, ऐसे ही था, सेम टू सेम ऐसे ही था। ऐसी डबिंग करके मैं डालता था। पर वो स्कूल के, कॉलेज के मेरे, मैंने क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद लॉ भी की, उन लॉ कर रहा था उस टाइम पे।
क्या
हाँ जी, हाँ जी, वकील हूँ मैं।
अच्छा, आप वकील हो प्रॉपर? प्रॉपर?
वकील हो भाई?
हाँ, जाता नहीं हूँ, बस डिग्री ले रखी है।
अरे क्या बात है यार।
ओहो,
पर घर वाले कहे नहीं कि वकील की डिग्री ली, इतना पढ़ाया लिखा, अभी इधर वीडियो में घुस गए।
ये तो सबसे पहला सवाल यही था कि ये क्या है भाई, क्योंकि हमारे तो घरों में तवज्जो दिया ही नहीं जाता ना कभी सिनेमा को, उनको पता ही नहीं है क्या चीज़ है।
सबने कहा, सबने कहा होता है। हाँ हाँ, टाइम वेस्ट, उनको लगता है क्या मोबाइल पे लगा रहा था।
गानों के नाम पे राग नहीं सुनते वो।
अब देखिए कुछ नहीं करेगा, ये उठेगा और वीडियो बनाएगा, कुछ कर लो काम, ऐसी शुरू हो जाती है चीजें, है ना।
वो तो जैसे बारिश भी पड़ गई, भूकंप भी आ गया ना, तो वो फोन मैं चला रहा था, मम्मी कहती थी इस वजह से आया है, अगर तू फोन ना चलाए तो होए ना फिर।
मम्मियाँ हमारी ना, हाँ, ये नॉर्थ वाली मम्मियाँ एक ही जैसी होती, इनको नहीं पता चलता करण जौहर आए तो, तो मेरी मम्मी तो बड़ी मुंह फट है, रहन दे पहले इतनी मोटी थी, अरे होता ना अब पतली होगी तो अब तो मत बोलो ना ऐसे, पहले तो बड़ी फैली हुई थी, ऐसे कोई कह देता ना भारती जी आप अभी फिट हो गए हो, पहले देखना था इतनी फैली थी कि मतलब कपड़े नहीं आते थे।
मम्मी अलग ही उनका एकदम। अच्छा।
या आप अपने
भारती की मम्मी मेरे को पूछती है तूने की वेख्या है ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? <laughs> क्या मैं प्यार करता हूँ इसको यार।
यार कोई माँ ऐसा घर तोड़वा सकती है क्या शादी के चार साल बाद कि अब पूछ रही कि तूने क्या देखा?
भारती की मम्मी भारती ज्यादा फनी है, बहुत फनी है।
अच्छा,
भारती में जो भी कॉमेडी आई है ना भारती की मम्मी से आई है।
मुझे ऐसा लगता है कि जो पहले वाले लोग हैं ना, जो हमसे पहले वाले, उनका ह्यूमर बहुत ज़्यादा हैवी है, मतलब बहुत ज़्यादा अलग होता है। मतलब मेरी दादी जी है, मैंने अपनी दादी को देखा है, जैसे मेरे घर में कोई आई लड़की आई तो थोड़ा सा आई साइड उनकी ऐसी है, तो जैसे कोई आया तो आया आके कहता है कि माँ जी नमस्ते, तो वो देखती हैं, देख के किसकी है तू,
हाँ जी।
<laughs>
कहाँ से आई है तू, तो उनका ना बड़ा एकदम नेचुरल, बहुत ज़्यादा नेचुरल रहता है।
हाँ।
तो पहले वाले लोगों का ह्यूमर बहुत अलग था और वहाँ से ही निकल के, हाँ तो सीधा पंच मार के किसकी है तू, मुझे नाम बता अपने मम्मी पापा का।
हाँ।
और जैसे उनके छोटी छोटी बातों में बहुत होता है, जैसे कि आप वो जो कोई जैसे ज़्यादा सवाल करता है तो उसको छुटते है वकील है तू, जज है तू, कोई जैसे घर की बात कर रहा है तो एसडीएम है। उनको पंच जो चीज़ सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है ना, उनको उससे रिलेटेड एक पर्सन निकाल के लाना है जिससे उसका कंपेरिजन करना है, तो वो है।
और बहुत विटी होते हैं। खैर आपने जब लॉ खत्म की और जब फैमिली वाले ने आपको बोला कि अब आपको लॉ करनी चाहिए, और आपने YouTube स्टार्ट किया या आपने तब फेसबुक चालू किया?
मैं फेसबुक पे वीडियो उस टाइम पे बना के डालता था, लेकिन फिर मेरे दोस्तों ने ऐसे ही आपस में बोलना शुरू किया, तो मैंने 2017 में पहली एक वीडियो बनाई थी। वो एक छोटा सा किस्सा था, मेरा एक दोस्त था, वो बहुत कहता था कि लड़ाई हो जाए तो कभी भी अपने भाई को याद कर लियो, जिस दिन हुई फ़ोन स्विच ऑफ कर लिया।
<laughs>
तो मैंने उसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो बनाई थी, तो वो बहुत चली। पहली वीडियो से ही ऐसा यूट्यूब पे डाल दी, यूट्यूब पे ही डाल दी मैंने, मेरे ख्याल से 40 सेकंड,
अच्छा, फेसबुक से यूट्यूब पे कितने मिनट की थी वो? ओ, एक मिनट भी नहीं पूरा।
एक मिनट भी नहीं था। पहले ऐसे ही वीडियो बनाते थे 2017-16 में ना, कि छोटी छोटी वीडियोस बनानी स्टार्ट की थी सभी ने ना।
हाँ
तो क्योंकि उस टाइम पे ये इतने बड़े सपने तो कभी सोच ही नहीं सकते थे ना हम कि यार एक फिल्म भी बनाएंगे, ऐसे कुछ नंबर भी बनेंगे क्या, ऐसे कुछ होगा भी। वो फन था क्योंकि हम बिजनेस मॉड्यूल कभी चला ही नहीं हमारे दिमाग में। हमारे दिमाग में ये था कि हाँ बस बन जाए, बातचीत डल जाए, थोड़ा सा चार लोग पहचान ले, फिर देख लेंगे, फिर देख लेंगे।
हाँ, देसी बंदे हम लोग। हाँ हाँ, व्यूज आ जाए बस ये, फिर
जब पहली बार पता भी लगा ना इसके पैसे भी मिलेंगे, मैंने कहा भाई अब नहीं कर रहा मैं वकील, अब नहीं बन रहा मैं वकील, अब तो मैं यही करूंगा, अब तो इसमें पैसे भी आ रहे हैं, मतलब आप हंसी मजाक भी करोगे, चार लोग आपको जानेंगे भी और आपके पास पैसे भी आ रहे हैं। तो उस टाइम पे मैं मैंने 2017 में जब शुरुआत करी, फिर तो छोटी छोटी एक एक मिनट की मैं वीडियो डाला करता था। अब जैसे ही लो कंप्लीट हुई, फाइनल ईयर का मैंने एग्ज़ाम दिया, अब बताओ अमित कब जा रहे हो? मैंने कहा जा रहा हूँ, बता रहा हूँ कब। तब तक मैंने वीडियोस लेकिन बनानी शुरू कर दी थी, मेरे घर में किसी को नहीं पता लग रही थी, क्योंकि छोटे थोड़े थोड़े व्यूज़ आ रहे थे, साठ हज़ार पचास हज़ार ऐसे आ रहे थे।
अच्छा। तो घर वालों ने देखा भी नहीं था?
अभी तक नहीं देखा था।
अरे वाह।
भाई भाई देख रहे थे, उनको तो आंखों में डरा रखा था ना मैंने कि ये बात लीक नहीं होनी चाहिए कहीं, ये घर वालों तक नहीं, क्योंकि भाई 2017 में इतना नहीं था।
<laughs> अच्छा।
अगर आप देखें ना,
अच्छा, हाँ बिल्कुल नहीं था।
हाँ, राइट राइट राइट।
अगर आप देखें तो 2017 में इतना इंटरनेट नहीं था, इतना फैलाव नहीं था डिजिटल का। वो तो जियो आया, फिर जियो ने काफ़ी हेल्प की घर घर गांव गांव तक पहुंचाने में। तो फर्स्ट टाइम एक मेरी वीडियो थी जिसमें मैं लड़की के साथ बात कर रहा था, पहली बार जब मेरी मम्मी को पता लगा, वो हमारी एक पड़ोसन आंटी ने जाके दिखा दी, देख पार्क में किसी लड़की को छेड़ रहा है, क्योंकि मैं उससे बात कर रहा था, डायलॉग बाजी कर रहा था। मम्मी को लगी किसी ने बना ली इसकी और भेज दी, क्योंकि मम्मी को तो पता ही नहीं है कब क्लोजअप लग रहे हैं, कब टू शॉट लग रहे हैं, कब किसका क्या चल रहा है।
और ये फंस गया। क्योंकि तब ना एमएमएस बड़े फेमस होते थे, तो मम्मी को भी लगा मेरे बेटे का एमएमएस आ गया।
<laughs> बन गया।
तो मम्मी देखते हैं, मम्मी देख के एकदम से मम्मी ने कहा कि ये क्या है, किस लड़की से क्या बात कर रहा है? मैंने कहा दोस्त है मेरी। मैंने कहा इसके साथ मैं वीडियो बनाता हूँ। तुझे शर्म नहीं आती वीडियो बनाते हो? मैंने कहा अरे मतलब इससे डालता हूँ, यूट्यूब पे डालता हूँ, यूट्यूब पे डालता हूँ, लोग देखते हैं और ऐसे ऐसे पैसे मिलते हैं।
हाँ।
मम्मी कह रही हमें नहीं चाहिए ऐसे पैसे जिसमें पार्क में बैठ के लड़कियों से बातें करनी पड़े।
हाँ।
मैंने कहा फेमस वेमस हो जाऊंगा, हो जाएगा तो मतलब जितना झूठ बोल सकता था उतना झूठ बोल के मैंने उन्हें कन्विंस किया कि कुछ देख लो दाल गल जाएगी। अच्छा वकालत तो बस मेरी ऐसी, उन्हें उस टाइम पहली बार जब मैंने बोला ना कि वकालत तो मेरी ऐसी, उन्हें लगा तीन साल तक छः सेमेस्टर में फीस लेता रहा है मुझसे, आज ये मुझसे ये कह रहा है कि <laughs>
हालत तो होती रहेगी।
वकालत।
कि वकालत तो होती रहेगी।
<laughs>
उस टाइम पे मेरे घर में मुझे पता लग गया था कि अब तो सबको पता लगनी है,
हाँ, क्योंकि अभी तो पार्क में वीडियो बन गया लड़की के साथ।
बिन वीडियो बन गया है।
और वकालत भी छोड़ने की बात कर दी।
अब मैंने छोड़ने, क्योंकि मैंने डिसीजन ले लिया था कि नहीं यार अब तो नहीं हो। शुरू से मेरा थोड़ा नेचर भी ऐसा रहा कि मुझे प्रॉब्लम थी थोड़ा किसी के अंडर में काम करने की, कि यार नहीं कर पाऊंगा ना मेरा क्रिएटिव, क्योंकि मैं छठी सातवीं क्लास से लिखता था, स्कूल में कॉलेज में लिखने का मुझे
हाँ।
अच्छा।
बड़ा शौक था। तो मुझे लगता था यार क्रिएटिव स्पेस तो है नहीं, वो तो दुनिया ही इतनी डिफरेंट है। क्योंकि मुझे थोड़ा हिस्ट्री में बड़ा इंटरेस्ट था, थोड़ा लॉ में बड़ा इंटरेस्ट था, इसलिए मैंने लॉ भी की थी। पर मुझे कभी जीवन में पता नहीं था करना क्या है, बस करे जा रहे थे, खींचे वही जो डेस्टिनी, कुछ पता नहीं होता आपका माइंड।
हाँ।
आज मैं यहाँ पे बैठ के कहने लगूँ नहीं भाई देखो मैं तो इतना दिमागदार था, मैंने तो दस साल पहले ही डिसाइड कर लिया था मुझे क्या करना है। नहीं नहीं वो झूठ है, और किसी को भी नहीं पता होता, किसी को नहीं पता होता हम किधर की तरफ खींचे जा रहे हैं।
किसी को नहीं पता होता था। सही बोला आपने, जो लोग बोलते हैं ना कि मुझे तो पता था कि मैं ऐसा बनूंगा, वो झूठ है।
हाँ वो
आपको भी नहीं पता होता, हमको ये भी नहीं पता कि आगे जाके दो सालों में क्या होने वाला है
सही कहा।
क्या होने वाला है नहीं पता, अगला अगला मोमेंट नहीं पता होता हमें कि क्या मोमेंट अगला नेक्स्ट मोमेंट क्या है।
हमारा। बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद एक लोकल के एस एच ओ थे, उन्होंने एक दिन चाचा जी को फ़ोन किया। तो मेरे पिताजी का देहांत हो गया था बचपन में जब मैं छोटा था, चार पाँच साल का।
हाँ हाँ।
उसके बाद चाचा जी ने मेरी पूरी परवरिश की और दादी जी ने पूरी परवरिश की। दादा मेरे मिलिट्री में थे, आर्मी में थे।
अच्छा।
तो चाचा जी को एक एस एच ओ फ़ोन करके कहते हैं कि ये आ, तुम तो बढ़ाना है लगाते हो ना नाम के पीछे। चाचा ने कहा हाँ यार एक लड़का है बढ़ाना, वो झोरीपुर में ही रहता है, तो तुम्हारा बढ़ाना का परिवार भी है क्या? उन्होंने कहा परिवार तो है लेकिन amit bhadana तो मेरा भतीजा भी है एक, कह रहे वो वीडियो बनाता है ऐसे ऐसे, मेरी लड़की उसकी फ़ैन है, मुझे फोटो करा। कह रहे नहीं नहीं अपना लौंडा नहीं करता ये काम, अपना लड़का तो भाई वकील बनने वाला है जी, मैं तो उसको जज की तैयारी कराने वाला हूँ।
बोला।
उन्होंने फिर थोड़ी देर में फ़ोन किया, कह रहे भाई मैंने फलाना बंदे से पूछा है वो तेरा ही भतीजा है। कह रहे वीडियो बनाता है। कह रहे चलो आ जाओ आप, मैं करा देता हूँ, आप जो भी कह रहे हैं।
क्या बात कर रहे हो?
हाँ, अब वो फोटो क्लिक हुआ लड़की के साथ, तब पहली बार चाचा जी ने मुझे थोड़ा प्राउड से देखा, वाह भाई वाह, मैं ठीक है कर ऐसे कर दिया
ऐसे। करा लो करा लो आप भी करवाओ ऐसे कहते ना फिर।
हाँ।
कर आ जाओ, आ जाओ।
अरे क्यों शर्मा रहे आ जाओ आ जाओ करा इनके साथ भी करा।
मैं तो पहले से ही कहता था ये कुछ कर लेगा लड़का, बहुत बढ़िया अपना करेगा कुछ करेगा। तब पहली बार कहा चल भाई कुछ लड्डू वड्डू मंगाओ, कुछ करो, लड़का कुछ तो ऐसा तो कर रहा है कि मुझे ऐसा अच्छा फोन कर रहा है। तो जब तक बाहर वाला अच्छाइयाँ ना गिनाए और बुराइयाँ ना गिनाए तब तक घर वालों को आप बेकार ही लगते हो।
सही कहा,
सही बोला सही बोला।
ये बात तो सही कहा है।
आप कितने भी अच्छे हो, घर वालों ने बाहर पड़ोसन ने कह दिया लड़का बेकार है, बिगड़ रहा है, नाले पे खड़ा रहता है पूरे दिन। अच्छा, चाहे वो जाता ना हो पर पकड़ लेंगे उसको। और एक बार कह दिया, और एक बार कह दिया लड़का सीधा है, अरे यार ये तो है, लड़का हमारा बड़ा सीधा
पहली बार ही गया हो।
लड़का बहुत सीधा है।
है, बहुत सीधा है हमारा लड़का।
इतना सीधा कि उसको पता नहीं चल रहा यूट्यूब करूँ कि लॉ करूँ।
<laughs> अभी हाँ मतलब खुश है, पर वो सोच अभी भी उनकी, मतलब उन्नीस बीस में मेरी मम्मी कह रही देख ले फॉर्म भर दे सरकारी नौकरी का, देख ले कुछ
तो फिर घर वाले अभी खुश हैं क्या?
अब भी?
बात, हाँ बात बन जाए तो अमित।
हाँ क्योंकि उनके माओ के अंदर होता है कि इसको लड़की मिलेगी कि नहीं मिलेगी क्योंकि ये तो वीडियो बनाता है जब रिश्ता लेके जाएँगे क्या करें? अमित वीडियो बनाता है। वो बोलेंगे नहीं वकील है। तो इसलिए माओ के दिमाग में होता है कि अभी भी देख ले फॉर्म भर ले।
तो वकील एकदम से एक एकदम से क्रैक हुआ वो। तो मम्मी को मैंने जब मम्मी को पहली बार मैंने कहा कि मम्मी चलो घर लेते हैं एक फर्स्ट टाइम, जब मैंने ऐसे बोला तो उन्हें फर्स्ट टाइम लाइफ में ऐसे लगा अरे तूने इतने पैसे कहाँ से जोड़ लिए।
वाह।
मैंने कहा हो जाएगा चलो लेते हैं, चल फिर ठीक है। तो उन्हें पहली बार ऐसे लगा अरे कर तो, फिर मैंने बताया, मैंने कहा देख लो अगर जो आप कराना चाह रहे हो वो ना कर रहा होता तो ऐसे ऐसे। फिर भी बेटा देख कहीं जाते हैं और कहते हैं लड़का हमारा जज है वकील है, तो देख फील तो आती है। मैंने कहा इनको नहीं बदल सकता मैं।
वीडियो सारी उम्र थोड़ी का जब तक हाथ पैर चालू हुआ तब बनाता रहेगा। वकील का था बाद में सरकारी वकील बनेगा पेंशन आती रहेगी।
रिस्पेक्ट है कि हाँ यार ये सरकारी नौकर है, बढ़िया है, अपनी जगह बढ़िया है। वो भी उनकी भी सही है क्योंकि उनको ऐसे ही उनके पीछे से ट्रीटमेंट मिला है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
एग्जैक्टली। तो YouTube की आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? बिकॉज मैंने तो ऐसे हजारों वीडियो देखे हैं जहां पे मैंने देखा है कि आप करोड़ों रुपए कमाते हैं आपके YouTube के व्यूज से।
ये जितने भी ऐसी वीडियोस होती है ना, ये सब एकदम बिल्कुल अंदाजे होते हैं और हमें भी ये एकदम उसमें कर जाते हैं एकदम अनकंफर्टेबल कि मेरे है तो कहाँ है यार, तू मुझे बता दे कहाँ है, कहीं दबा कहीं दबा हुआ है तो मैं निकाल लेता हूँ।
<laughs> करेक्ट।
जितने भी, चाहे वो कोई यूट्यूबर्स ले लो, चाहे आप यूट्यूब को ले लो, क्योंकि रीच आउट करना बहुत ईजी है।
हम्म।
तो ना लोग ना अपनापन बड़ा महसूस करते हैं कि यार ये अपने लोग हैं, अपने बंदे हैं, तो हर चीज़ उनको ना अचीवमेंट भी लगती है। वो कुछ लोग अचीवमेंट में भी बताते हैं बढ़ा चढ़ा के कि दस करोड़ बोल देते हैं, बीस करोड़ बोल देते हैं, हमारा आदमी देखो इतने कमा रहा है। अगला बंदा ये कह रहा है कि अरे नहीं यार ऐसे भी थोड़ा नहीं, मतलब देखो पैसा तो है, अगर आप YouTube पर आप व्यूज़ का बेस होता है एक तो कि हाँ भाई आपको व्यूज़ से मिल गए, फिर इस पर स्पॉन्सर्ड हो गया कुछ, या आपने कोई इंटीग्रेशन कर दी YouTube वीडियो में ही, इंस्टाग्राम पे कर दिया, उससे पैसे आते हैं।
हाँ। हाँ।
और नो डाउट अगर आपने आपका रिजल्ट बड़ा अच्छा है, मतलब आपका इन्फ्लुएंस बहुत अच्छा है, तो फिर तो लोग अच्छा करते हैं।
ब्रांडिंग अच्छी है।
तो ऐसा भी नहीं है कि भूखे मर गए, कुछ नहीं मिल रहा, नहीं नहीं यार बस बेचारे बन रहे हैं, देखो हमारा तो कुछ नहीं हो पा रहा, सब कुछ हो रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है, सब अच्छा चल रहा है, बट इतना भी नहीं हो रहा जितना दिखा देते हैं लोग।
आप भाई लिखते भी खुद हैं, डायरेक्शन भी खुद करते हैं, एक्टिंग भी खुद करते हैं। इसके अलावा आप एडिट भी?
एडिट भी फर्स्ट फाइनल कट मेरा होता है, फर्स्ट कट लड़का है जो वो करता है।
अच्छा, वाह, तो एडिट भी खुद करते हैं ऑलमोस्ट।
एडिट भी, एडिट तो हमने बीस मिलियन तक मैंने ही करी है, ए टू जेड सारी।
अरे बाप रे।
जब से मैंने ये फिल्म्स बनानी शुरू करी और वेब शो वगैरह बनानी स्टार्ट किए, तब से मैंने एडिटर को रखना स्टार्ट किया, क्योंकि हाँ, क्योंकि हेक्टिक बहुत ज़्यादा हो जाता था मेरे लिए, कुछ ज़्यादा ही हो जाता था।
ओ
और फिर एकदम बॉडी लैंग्वेज आपकी बदल जाती है जब आप एडिट कर रहे होते हो, क्योंकि आप सबकी एक्टिंग जज करते हो कि अरे यार ये कैसे कर गया, अरे इसको ऐसे नहीं करना था, ऐसे नहीं करना था।
हाँ। हाँ, सही बोला।
तो मुझे लगता था कि मैं थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट होने लगा था उन चीज़ों से कि अरे यार ये ज़्यादा हो रहा है, ये ज़्यादा है, ऐसे ऐसे। तो मैंने सोचा एक लड़का रहेगा जो आराम से, जिसको मैं ब्रीफ करूँगा, तू ऐसे कट लगा, फिर फाइनल कट तो मैं खुद ही अपने हाथ से माउस लेके अपना टक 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 कर देता है।
अरे वाह।
हिंदुस्तान के जो भी टॉप के डायरेक्टर्स हैं वो एडिटर्स ही रहे हैं।
और ज़रूरी है डायरेक्टर होने के लिए एडिटर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जहाँ पे कहीं एक एक्टर फंसता है, एक डीओपी फंसता है, अगर आपके अंदर एक एडिटर है तो आप उस सिचुएशन से निकाल के ले आओगे। एक डायरेक्टर का एडिटर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसको पता होता है अच्छा यहाँ से ये कर देंगे तो उधर कट हो जाएगा,
यस, कहाँ पे कट लगना।
करेक्ट।
उसको छोटी छोटी चीज़ों की बड़ी नॉलेज होती है।
आपने कहा कि आप स्कूल से लिखते थे, स्कूल में क्या लिखते थे?
स्कूल में मैं थोड़ी शायरियाँ लिखता था, हाँ, थोड़े सेवन्थ एट्थ क्लास में लिख देता था मैं।
अच्छा, कौन सी क्लास में?
तो फिर उसके बाद कॉलेज में लिखने लगा मैं। फ़नी मैं बहुत कम, दस में से तीन बातें लिखता था फ़नी, सात में ऐसे ही बड़ी सीरियस सीरियस बातें लिखता रहता था काफ़ी कुछ। मतलब मैंने पहले, अभी तो मेरा वो वाला जोन बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं फिल्म लिखने लगा ना तो मेरा डायलॉग्स की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान रहता है कि इस तरीके से डायलॉग रखना है, क्या रखना है, क्या नहीं। पहले तो मैंने दो हज़ार सत्रह से पहले तो बहुत शायरी लिखी है, बहुत ज़्यादा शायरियाँ लिखता था मैं। जैसे SSC में मैंने पाँच गाने लिखे हैं।
हाँ राइट, मैंने वो भी देखा लिरिक्स।
एंड वो कंपोजिशन का मुझे शौक है बड़ा, गाने बड़े सुने हैं मैंने। और मैंने वो भी सुना है, हिप हॉप भी सुना है पूरा। मैंने नाइन्टीज़ के उदित नारायण जी, कुमार सानू भी सुने हैं, हिमेश रेशमिया जी भी सुने हैं, तो अरिजीत सिंह भी सुने मैंने, हर एक जोन, हनी सिंह भाई सुने हैं मैंने इतना, तो सब जोन मैंने बड़ा सुना है। तो म्यूज़िक का मुझे बहुत वो ज़्यादा रहता है। मैं सब, मुझे थोड़े टाइम के बाद पता लगने लगा कि जब एडिट होता है तो मुझे म्यूज़िक में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता है। मेरे म्यूज़िक प्रोड्यूसर ने बताया कि भाई जब आप म्यूज़िक करते हो ना तो आप बहुत एक्साइटेड रहते हो, मैंने आपको देखा है, लेकिन जब आप एडिट कर रहे होते हो ना तो आप कह रहे हैं यार इस कट को इधर लगा दे, इसको उधर कर दे, उधर कर दे।
हाँ।
तो ये ना आपको एक इंटरेस्ट भी बताता है कि आपको किस चीज़ में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है वो करते वक्त।
राइट,
तो मैं तब तो शायरी वगैरह ऐसे लिखता था, तो छोटी छोटी चीज़ें लिख दी, सुना दी, किसी को बता दी, तो मजाक ही उठता था ना। अब आप शायरी कर रहे हो किसी के सामने तो उस तरीके की बात, आज मेरी छोड़ अपनी बता, खुश तो है ना तो आज मेरी छोड़ अपनी बता, अब किसको रही है सता।
हाँ।
तो लोग कहते थे बहुत बढ़िया, चल अब छोले कुलचे खा के आते हैं, हो गया तेरा इतना ही है।
हाँ, ऐसा लगता है कि खत्म क्यों नहीं हो रही, वो मिली थी आज भी मुझे याद है उसकी वो।
<laughs>
हाँ, फिर तो उसकी बाहों ने ये चले कुलचे छोले खाओ, मतलब कहीं कहीं लंबा लंबा होता है कहीं।
तो वही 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 होता था वो। बट एक टाइम आता है कि टाइम के बाद फिर जब उतने मैच्योर हो जाते हैं बंदे तो फिर कहते हैं अरे यार तू तो कॉलेज स्कूल से ही ऐसे करता था, तू तो कॉलेज से ऐसे करता, फिर वैल्यू पता लगने लगती है। फिर हम आपको भी लगता है कि चलो यार ठीक है। लेकिन मैंने राइटिंग में एक चीज़ देखी है कि हमेशा मेरी राइटिंग में कहीं ना कहीं ना फैमिली इन्वॉल्वमेंट बहुत आ जाता
हाँ, मैंने देखे सारा कंटेंट ही अपना फैमिली वाला है, गाली भी नहीं है।
है। मेरे घर में ऐसा है कि जैसे चाचा जी ने कभी मेरे सामने गाली दी थी तो उनको बहुत बुरा लगता था कि यार अमित वहाँ खड़ा था, छोटा बच, मतलब बच्चा है, क्या करेगा ये।
हाँ,
तो मेरी उससे बहुत ज़्यादा अपब्रिंगिंग हुई है।
वेरी गुड।
और फिर मेरे स्कूल के दोस्त हम सब ऐसे रहे, भाई रहे, बिल्कुल बिल्कुल भाई रहे। उसकी मम्मी को घर में जाना, आंटी नमस्ते, उसकी बहन को बहन कहना। अब मैं उसको माँ बहन की गाली कैसे निकाल दूँ,
हाँ, कि जिसकी माँ बहन को अपनी माँ बहन कह रहे हैं।
अपनी माँ बहन मान लिया, पाँव छू, चलो पाँव छू भी रहे, नहीं, नहीं भी छुए तो कैसे गाली दे दें, मतलब उसको तो नहीं दे सकते बिल्कुल भी ना। ठीक है, एक गुस्सा आया कभी किसी से, कुछ पंगे वंगे हो गए स्कूल कॉलेज टाइम में तो हो जाता था, ठीक है गाली हो जाती है, लेकिन अपने आपस में इतना रहा नहीं, और अभी भी हमारा बिल्कुल भी नहीं है।
बिकॉज वो टाइम पे सब दूसरे लोग बहुत ज़्यादा गालियाँ देते थे और मैंने बहुत लोगों को ऐसे देखा है, जब शुरुआत करते हैं, जब उन्हें कोई नहीं जानता तब वो गाली वाली दे देते हैं। <laughs> जैसे ही पता नहीं होता ना, जैसे आपने कहा पता नहीं होता कब बड़ा होगा आदमी, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो वो थोड़ा सा अवॉइड करते हैं, तो कहीं ना कहीं इसके नुकसान ही है।
हाँ, फिर गाली देनी बंद कर देते हैं।
लेकिन ऑडियंस को आप कैप्चर कैसे करके रख सकते हो जब सारे ही लोग गालियां दे रहे हैं?
2017 में मैंने स्टार्ट किया था, 2017 में, मतलब छः साल में तो मुझे एक दिन ऐसा फील नहीं हुआ कि मुझे ये देना चाहिए, करना चाहिए था, बल्कि अभी तो मुझे उसका हद से ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलता है कि चाहे कोई मुझे पुलिस ऑफिसर मिले, चाहे मुझे कोई रैंडम इंसान मिले, कोई भी मिले, इवन कोई पॉलिटिशियन भी मिलता है, वो उनके भी सबसे पहले यही बात होती है कि यार तू गाली नहीं देता, ये तेरा मुझे सबसे बड़ा प्लस पॉइंट लगता है।
हाँ,
फिर ना हर एक चीज़ के दो तबके हैं ही हमेशा। जब आप, अगर आप किसी बात से सहमत है, सेम बात से कोई असहमत भी होगा कि नहीं यार ऐसे नहीं है, तो अगर आप बिना गाली देखने वाले लोग हैं तो गाली को भी देखने वाले लोग हैं, क्योंकि वो सबका टेस्ट है और हम किसी के टेस्ट पे डाउट नहीं कर सकते कि यार कैसे।
हाँ हाँ। हर तरह की ऑडियंस।
लेकिन आप जस्ट ये सोच के कि अगर मैं ये रास्ता अपना लूँ और मुझे जल्दी कुछ मिल जाए, उसके लिए अपने प्रिंसिपल और एथिक्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता कि यार चलो आज मैं कर रहा होता, अब मेरे भतीजे बड़े हो रहे हैं, ताऊ जी के बच्चे बड़े हो रहे हैं, वो वो ऐसे समझदार हो रहे हैं, नौ दस साल के हो रहे हैं, अभी बारह चौदह साल के होंगे, वो एक पॉइंट पर आएंगे जब वो अभी उनका मुंह ऐसे बहुत जल्दी तेज तेज चलता है, कुछ भी बोलते हैं,
हम्म।
हाँ।
अरे चाचू क्या चल रहा है ऐसे बोलते हैं। मैं कहता हूँ क्या हो गया, हम अपने चाचा के पाँव छूते थे, तुम कहते हो चाचू चल क्या रहा है। तो वो एक मिनट में ये भी बोल देंगे चाचू तुम तो गाली बहुत देते हो वीडियो में।
हाँ हाँ।
तो वो चीज़ बहुत मैटर करती है मेरे लिए, बहुत मैटर करती है कि मुझे कभी मेरा सगा भाई ये ना बोल दे कि भाई आप, मैं वहाँ गया था और वहाँ चार आदमी आपकी बड़ी तारीफ़ कर रहे थे, अच्छा बोल रहे थे, लेकिन कह रहे थे यार वो गाली क्यों देता है, गाली देता है और गलत कंटेंट बनाता है, वहाँ मैं एकदम पूरा टूट जाऊँगा, मैंने जितना भी कमाया होगा ना वो सब ख़राब हो जाएगा।
गाली नहीं। यस।
क्योंकि कहीं ना कहीं बात तो वही है ना कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो कर ही मैं इसलिए रहा हूँ कि प्राउड फील हो मेरे आसपास के लोगों को ना। जब तक प्राउड आएगा नहीं, वो मोमेंट ही नहीं आएगा, तो मैं उसको फिर क्यों जिए जा रहा हूँ। पैसे तो बहुत सारे वे हैं ना, पैसे कमाने के, रिस्पेक्ट कमाने के भी जैसे बहुत सारे वे हैं। कोई आर्मी में रह के कमाता है, कोई, मेरा रास्ता ये है कि मैं ऐसा कंटेंट बना के जो सोसाइटी पे इम्पैक्ट डाले, मैं उससे प्राउड कमाना चाहता हूँ अपने लिए ना, कि लोग अप्रिसिएट करें।
जब भी आपका नाम आता है ना तो कहीं ना कहीं आप स्टैंड आउट हो जाते हो।
मेरे साथ ऐसा भी है, मुझे जब कोई यूट्यूबर मिलता भी है और वो जो गाली देते हैं, वो मुझे खुद कह देते हैं कि भाई मेरा भतीजा आपका बहुत बड़ा फ़ैन है, तो मैं कह देता हूँ कि आपकी वीडियो देखता हूँ नहीं देख, कह रहा मैं नहीं दिखाता अभी उसको, हाँ, में गाली होती है तो मैं भी दिखाता हूँ।
भाई अपनी तो गाली होती है ना।
तो पता सबको एक समझदारी वाला, क्योंकि सब में आ गया, गलती किसी की भी नहीं है,
सही।
सही बात है।
जिसको जैसा रहा उस टाइम पर लगा उसने वो चुन लिया, काम सेट
हाँ। सबने अपना काम सेट करना था भाई, सबको घर चलाना था, इसीलिए जिसको जैसा लगा मैं आगे बढ़ सकता हूँ वो कर लिया।
हाँ, इसमें सही गलत की तो बात नहीं है, बात यह है कि आपने चूज किया।
बस
कोई चाय पीता है, कोई कॉफ़ी पीता है, कॉफ़ी गलत तो नहीं है वैसे।
नहीं है, वही है बस।
जैसे मैं मुंबई या महाराष्ट्र में देखूँ ना तो मुझे यूट्यूबर्स बहुत कम दिखाई देंगे, लेकिन जैसे ही मैं बात करूंगा दिल्ली साइड की तो दिल्ली साइड बहुत सारे, उसका क्या रीज़न है?
पर दिल्ली में मैंने फील किया कि हर एक जगह से, सिक्किम से भी है तो कोई, तो इधर से भी है, तो उसमें ना लोगों का दायरा एक तो बहुत बड़ा है, मतलब ऐसे कुछ भी नहीं है कि सिर्फ ऐसे इस कंटेंट को पसंद किया जाएगा, वो हर कंटेंट को, अगर वो रोस्टिंग को भी पसंद करते हैं, वो स्किट को भी पसंद करते हैं, वो व्लॉगिंग को भी पसंद करते हैं, हर एक किसी को पसंद करते हैं। जैसे कि आप एक किसी गांव में चले जाओगे या कोई एक कस्बा है या कोई एक जगह है, तो वहाँ पे यूट्यूब को कोई जानता भी नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने फिल्म इतनी देखी होगी कि वो फिल्म स्टार को ही जानते हैं। वो आज भी आप उनके सामने अमिताभ जी का नाम लोगे, धर्मेंद्र जी का लोगे, तो वो ऐसे करेंगे, आप amit bhadana बोलोगे तो ये कौन है, कहाँ से है। लेकिन दिल्ली में इसका बहुत अपोजिट है, वो अमिताभ जी को भी जानते हैं, वो amit bhadana को भी जानते हैं, और कोई और बिल्कुल नया शुरुआत भी कर रहा है ना तो कोई उसको भी जानते हैं। बात है क्रैक करने की, मैं आपको सच बता रहा हूँ, ये सब ये मजाक मस्ती है, सबने मजाक मस्ती में शुरू किया है, तुक्का बैठ गया, बढ़िया लोग रिलेट कर गए, डेस्टिनी उनको बहुत अच्छी लग गई। अब मेरी डेस्टिनी से सबसे ज़्यादा लोग रिलेट इसलिए करते हैं कि यार यूपी बुलंदशहर का लड़का है ना, दिल्ली आया, बचपन में पिताजी का देहांत हो गया, चाचा जी ने इसके सब कुछ संभाला, सारी संभाला, अपने इसके अपने प्रिंसिपल्स रहे, गाली नहीं दी, आज भी फैमिली के साथ रहता है, ज़्यादा फालतू की बातें नहीं करता, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है इसके नाम पे, किसी को गलत तो ऐसे रिलेट कर लेते हैं, किसी के नाम पर ऐसे रिलेट कर लेते हैं कि भाई ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा, मैं ऐसा। आदमी ना अपनी ईगो सेटिस्फाई करने के लिए या अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए दूसरों में अपने आप को देखने लगता है। तो एक ऐसा कुछ नहीं है कि क्रैक किया, बस ये है कि ये चीज़ तो मैं मानता हूँ और एक्सेप्ट करता हूँ कि यूट्यूबर्स लोगों से सच में बहुत प्यार करते हैं। ये मैंने उनको करीब से रहकर जाना है। आप जैसे मुझे कभी कोई मिलने आता है तो मैं सारे काम छोड़कर मिलता हूँ, मुझे पूरी टीम लड़ाई करती है, भाई ऐसे मत किया करो, ये होता है, ये था, वो सिक्योरिटी इशूज होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं, पर वो चल नहीं पाती चीज़, मतलब मुझे क्रैक मेरे दिमाग में ही नहीं आती वो, अरे नहीं यार ऐसे कैसे होता है यार, कोई मिलने आया है, क्या, क्या, क्या खतरा है उससे, क्या खतरा, नहीं अरे नहीं भाई आप समझो, मैं मैं नहीं समझ रहा। तो ये चीज़ फिर अगर वो इंसान फिर सुनता है तो वो चार लोगों को और भी बोलता है कि यार वो ऐसे करते हैं, जब उनसे कोई मिलने आता है तो वो ऐसे रहते हैं। ये एक बड़ा अच्छा नेचर रहा कि जैसे अब बॉलीवुड का कभी भी एग्जाम्पल है, बॉलीवुड ने इतना हमेशा इतना अच्छा काम किया है, बढ़िया काम किया, लेकिन वो आम जनता से हमेशा आम जनता उन्हें रीच आउट नहीं कर पाई कभी। हमारे कोई मेरे कोई उसमें लिख दिया, लिख देता है ना कोई, भाई मैं SSC का वेट कर रहा हूँ और मैंने पूजा पाठ किया है कि आपकी SSC हो जाए, मैं उसका स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ कि भाई लोग इतना अच्छा कर रहे हैं। तो क्योंकि हम भूल ही नहीं पाए उस चीज़ को कि यार इन्होंने दिया क्या है, हम उससे कभी निकल ही नहीं पाए, अभी तक भी नहीं निकल पाए। मुझे आज भी जैसे किसी ने ऐसे किया और मैंने ऐसे कर दिया तो मैं पूछता हूँ भाई मैंने स्माइल तो करी थी ना उसकी तरफ यार, क्योंकि मेरे दिमाग में ऐसे बैठा होता है कि मैंने यार कुछ ऐसे तो नहीं कर दिया, ठीक है ठीक है हाँ चल ठीक है, ऐसे तो नहीं कर दिया। क्यों ये चीज़ हमें इतनी खुशी हुई क्योंकि हमें पता है यार इन्होंने बहुत कुछ वो दे दिया। ऐसा नहीं है कि
जिन्होंने खुद स्ट्रगल किया ना भाई, वो जो पहले गरीब घर से थे, उनको लगता है कि ये कहीं बुरा ना इफेक्ट हो जाए कि मैं अगर ऐसा भी हो जाता ना, हाय
नहीं, मैं थोड़ा इस
हाँ, बुरा लगता है,
भाई क्या कर रहा था, इग्नोर, उसको भी पता चल जाएगा कि आपने उसको इग्नोर किया है।
हाँ, वही वही।
हाँ, मैं बहुत डरती हूँ इन चीज़ों, मुझे लगता है मुझे कोई श्राप ना दे दे, जा तू चले ही ना। मैं, मैं तो ऐसे, इसीलिए मैं तो भाई, और जब से मैं टीवी करती थी, टीवी से तो प्यार करते ही है लोग स्टैंड अप में, लेकिन जब से जब से मैं यूट्यूब करना शुरू, लोग गाल वाल खींच जाते हैं, इतना प्यार करने लगे, उनको लगा अरे रोज ही आती है, क्योंकि टीवी पे तो तैयार होके गाउन पहन के इधर जुड़ा किया, हेलो जी welcome to our channel, गोला सोया है उधर कुत्ते ने कर दिया है काम अपना ये वो, तो अभी लोग ज्यादा प्यार करते, कितनी प्यारी है, ऐसे कर देते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है।
अच्छा
ऐसा लगता है कि मैं यूट्यूब से उनके और क्लोज आ गई हूँ, है ना।
यही है, यही एक रीज़न है, यही एक रीज़न है कि आप ना लोगों के करीब पहुंचे, फिर आपने कभी उनका दिल ऐसे दुखाया भी नहीं। फिर छोटी छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा होती रहती है ना वहाँ से, जैसे सोशल वेलफेयर बहुत होता रहता है। अब जैसे कि मेरे पास कोई आ जाता है किसी भी गांव से मेरे आसपास और उसने कुछ बोला, भाई ऐसे कुछ लोग हैं, उनकी कुछ लड़कियां हैं, उनकी शादी करानी है, ऐसे करानी है, तो हम ना बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं कि चलो यार कर देते हैं।
वाह,
क्यों कर देते हैं? इसलिए नहीं कि नाम हो जाए, चीज़ हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए। कोई इंसान आपके पास आया, एक होप लेकर आया है, वो होप नहीं टूटनी चाहिए ना। अगर वो होप टूटेगी तो आदमी अंदर से कहता है कि अरे यार इतना बड़ा आदमी है, इतने से पैसे खर्च नहीं कर सकता किसी चीज़ के लिए, तो तू किस बात का बड़ा आदमी है।
बिल्कुल, बहुत सही कहा।
और फिर वो आपको इतना बड़ा बनना भी क्यों है कि आपको जो नॉर्मल आदमी है उसके आप विचारों से नहीं पता ही नहीं लग पा रहा आदमी चाहता क्या है। अभी जैसे मैंने ट्रेलर लॉन्च किया, तो ट्रेलर लॉन्च पे जितने भी जब लोग आए हुए थे, तो मैं एकदम से निकले, हम वहाँ से निकले तो वहाँ पर कुछ लोग आ गए। मैंने एक बड़ी अच्छी सी वीडियो देखी, एक लड़का ना मेरे गले मिला, तो उसने बड़ी तेज चिल्ला के ऐसे कहा, भाई है ये मेरा भाई, ऐसे करके बोला। पीछे से कैमरे से सेम टाइम पर आवाज आ रही है, भैया है मेरे भैया। तो पीछे से बोल रहा है तो हमारे भी तो हैं, तेरे ही थोड़ी ना है।
भाई है मेरा भैया है। अरे सबके भैया भाई।
<laughs> वो मतलब
ये वो हाल हो गया जैसे कहते हैं ना ये मेरी मम्मी है, तो दूसरा भाई बोलता है ये मेरी भी मम्मी है। How sweet यार,
तो ये जो जुड़ाव है ना, ये सबसे ज्यादा है लोगों में ना, तो फिर वो लोग एकदम फील कर लेते हैं कि हाँ यार ठीक है।
पहले तो आपने शुरू किया एक थर्टी फोर्टी सेकेंड या फिफ्टी सेकेंड के कंटेंट से, फिर आपके पाँच पाँच मिनट के स्केचेस गैग्स आते थे, वो लोगों ने बहुत देखे, episodes होते थे। आपने दो घंटा किसी को बीस मिलियन या बाईस मिलियन लोगों को बिठा के दिखाया कैसे?
मैं हमेशा रोज़ ना कुछ ना कुछ सीखना चाहता हूँ, I am still learning. और जब लोग कहते हैं आपने कुछ पा लिया, तो मैं कहता हूँ भाई अभी कुछ नहीं, अभी बहुत शुरुआत है, बहुत कुछ देखना है, बहुत कुछ करना है। उसी की वजह से ये छोटे-छोटे सपने पूरे हो रहे हैं फिल्म बनाने के। अभी वेब सीरीज आ रही है जैसे बारह अक्टूबर को, ये छोटे-छोटे सपने जो पूरे हो रहे हैं ना, ये उसी की वजह से पूरे हो रहे हैं कि क्योंकि एक मिनट का बनाया तो एक मिनट पे सोचा कि पाँच मिनट का बनाएंगे, तो सब ने एकदम अरे पागल हो, पाँच मिनट कौन देखेगा। मैंने कहा अरे तो क्या करें फिर, यही करता रहे हम, एक मिनट ही करते रहे, कब तक चलेगा, कब तक होगा। अपने मन की भी तो कुछ ग्रोथ होती है। और फिर आपने एक डेडिकेटेड अपना पूरे का पूरा करियर चुन लिया है कि यार यही करना है, तो आपको उसका बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट और रिगार्ड करना होगा कि यार मुझे इसको इतनी वैल्यू देनी है कि कल को ये ना कहने लगे तू मेरी वैल्यू नहीं करता, मैं भी जा तेरी नहीं करूँगा।
यही करना है। यस, काम की वैल्यू करो तो काम आपकी वैल्यू करता है।
काम, काम आपकी वैल्यू करता है, वही है। तो उस टाइम के बाद से मैंने फिर पाँच मिनट की बनाई, वो चली, फिर ऐसे दस मिनट की, फिर फाइनली मैंने लास्ट ईयर सोचा था कि यार एक ना L L Amit Bhadana L L B बनाते हैं। मैं क्योंकि एडवोकेट था तो मेरे पास बड़े किस्से थे, मैंने कहा यार एक किस्सा लाते हैं, बड़ा वो बनाते हैं, दो घंटे की बनाते हैं।
हाँ, तो उसमें सब आपके फ्रेंड्स हैं?
सब फ्रेंड्स नहीं, उसमें मैं फर्स्ट टाइम ऐसा किया कि मैं बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स को लेकर आया।
हैं?
हाँ जी,
कौन कौन है हमारा? बिल्कुल आपको नहीं कभी देखा आपने।
हाँ, मनोज जोशी सर, हाँ जी, मनोज जोशी जी थे उसमें, राजेश शर्मा जी थे,
मनोज जोशी जी, वाह, ओके,
राजेश शर्मा।
हाँ, हेमंत पांडे जी थे।
हाँ हाँ, अरे अच्छे रिस्पेक्टेड लोग।
रिस्पेक्ट, मतलब मुझे ऐसा लगता है बहुत अंडररेटेड है, तो मेरा वो मन था कि यार इनके साथ करते हैं, तो किया। तो सबसे पहले सब ऐसे थे यार मत करो भाई मत करो, ये बहुत डिफिकल्ट है, ये है वो है वो है ऐसे है, आप डायरेक्ट भी करोगे, आप लिख भी लिया, ये भी कर लिया, बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। मैंने कहा करके देखते हैं।
मिलेगा तो ठीक है, जो मिल गया वो उसको अपना बना लेंगे, जो चला गया वो कभी अपना था ही नहीं, फिर छोड़ देंगे भाई, कोई बात नहीं, करते तो हैं, लगते तो हैं। वो बनाई, फाइनली बनाई, वो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। मुझे सबसे अच्छा जब लगा कि मुझे डिज्नी ने फ़ोन किया कि यार मुझे ना ये LLB लेना है, हम इसको उस पर डालेंगे, हम ये भी नहीं करें यूट्यूब से हटाओ आप। मैंने कहा ले लो भाई, कैसे लेते हैं ले जाओ, जो भी हार्ड डिस्क वार्ड डिस्क के थ्रू लोगे ले जाओ भाई, मेरे पास आ जाओ, ऑफिस भेज दो।
<laughs> करेक्ट।
वो फिर ले लिया उन्होंने। तो मुझे लगा देखो यार अब तो टीम बड़ी मोटिवेट हुई कि यार अब हम इस पर कुछ कर सकते हैं, अब तो बढ़िया हम कुछ बना सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने थोड़े थोड़े गैप के बाद फिल्म्स बनानी शुरू करी। मैंने पग्गल बनाई, मेरा जूनियर बनाई, चिड़ियाघर, मैं वो सारी चली लाइन से चली सब, दो दो घंटे की हैं सब।
और ये सब एक एक घंटे दो दो घंटे वाली है। दो घंटे की कितने दिन लगते हैं भाई शूट करने में?
हाँ एक महीना जाता है, एक महीना ले लेते हैं आराम से, उसकी शूट करते हैं, ठीक है।
अच्छा।
अभी जैसे ये तो फोर्टी फाइव डेज़ में शूट हुआ है जो अभी मैंने SSC किया है, क्योंकि इसमें मुझे बाईस किलो वजन घटाना था, पहले स्टूडेंट दिखना था।
हम्म।
मैं आपको अपनी फ़ोटो दिखाता हूँ अभी एक डेढ़ महीने पहले की।
मैं कभी ना करूँ ऐसी फिल्म जिसमें मेरे को वेट घटाना पड़े और फिर बढ़ाओ भी।
फिर नहीं पहले बड़े,
भाई मैं तो वैसे डाइटिंग करती हूँ तो गुस्सा ही चढ़ जाता है मुझे, उदास हो जाती हूँ मैं, है ना, क्योंकि हम नॉर्थ वाले खाना नहीं छोड़ सकते।
हाँ नहीं होता है, मुझे भी होता था शुरू में होता था, फिर मुझे लगा ये तो काम बिगड़ जाएगा, ऐसे नहीं होगा। शुरू में मतलब मैंने जब पहले ट्राई किया तो मुझे, मैंने कर लिया, एक महीने कर लिया, लेकिन सात दिन मैं खाना स्टार्ट कर दिया, मैं फिर वैसे वैसे ही हो गया। मैंने कहा यार अब नहीं करूँगा ऐसा। तो पहले मैंने इसमें बियर्ड रखी छः महीने, SSC में छः महीने तक, पाँच छः महीने तक काफ़ी हैवी बियर्ड थी, लंबे बाल की, पहले वो शूट किया, फिर मैंने वेट लूज़ किया पूरे का पूरा, फिर वो शूट किया। तो इसको हमने दो पैटर्न में शूट करके अब फाइनली मतलब बना दी वो हमने। वो भी, ये भी दो घंटे से ऊपर का है, ये भी ऊपर का है, दो घंटे से ऊपर का है।
दो घंटे के उससे ऊपर की। इसके बारे में बताएं ना, SSC कॉन्सेप्ट क्या है?
SSC भाई स्टाफ सिलेक्शन कमीशन होता है, इससे गवर्नमेंट जॉब ही लगती है इसकी तैयारी करके। इसके दो बेसिस है, आप एक ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हैं, एक ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हैं तैयारी आप इसकी। तो जो मैंने कहानी दिखाई है वो दोनों फेज़ की दिखाई है कि जब आप ट्वेल्थ की भी तैयारी कर रहे हो और उसकी भी तैयारी कर रहे हो।
अच्छा।
ये मैंने भी की थी तैयारी, मैं फेल हो गया था और बहुत भयंकर डिज,
ये फेल वाली बात इधर ही बोल दी।
<laughs>
ए, सच्चे बंदे कहते मैं फेल हो गया था। बंदा कहे ना मैंने तैयारी की थी, फिर फिर मैं कुछ और करने लगा, फेल वाली बात भी बता दी। हाउ स्वीट.
और उसमें मेरी इतनी बुरी रैंक आई थी कि दस नंबर के जैसे फ़ोन नंबर की डिजिट्स होती है ना, इतनी बड़ी डिजिट्स थी। मुझे मेरे दोस्त कह रहे थे तू लास्ट से भी लास्ट आया होगा कहीं, लास्ट सीट से नीचे एक सीट पड़ी थी, वहां तू तेरा नंबर वहां पे आया।
हाँ, लास्ट था, किसी ने कहा अरे लास्ट एक और है। <laughs>
इतने लोग अप्लाई करते हैं उसके लिए?
बहुत मतलब थर्टी पैंतीस लाख के आसपास लोग अप्लाई करते हैं उसको।
इससे अच्छा वीडियो बना लो।
<laughs>
नहीं, बट पैंतीस लाख लोग अप्लाई करते हैं।
हाँ, पैंतीस लाख अप्लाई करते हैं।
My God.
तो मुझे यही था कि यार ये टॉपिक बहुत अच्छा है, कभी किसी ने टच भी नहीं किया, बनाया भी नहीं था। मैंने कहा तो हम बनाते हैं इसको। तो पहले तो काफ़ी रिसर्च लगी, बहुत रिसर्च लगी, क्योंकि मैंने दिया था सात आठ साल पहले, तब की कुछ और अलग सिचुएशन थी, अभी की अलग सिचुएशन है।
ओ।
रिसर्च करी पहले, प्रॉपर मुखर्जी नगर में जाते थे, रिसर्च करते थे। शुरू में तो बहुत इतने जेन्युइन तरीके से फीडबैक नहीं आ रहे थे क्योंकि सारे फ़ैन मिल जाते थे। वो फ़ैन मुझसे मिलते थे, वो मुझसे पूछने लगते थे भाई अक्षय कुमार के साथ काम करके कैसा लगा? तो मैं कहता था तुम मुझे मेरा बता दो यार, <laughs> जो मैं तुमसे पूछूं। उनके मुझसे सवाल उल्टे हो जाते थे।
हाँ भाई कटरीना गोरी है क्या? वो टीवी पे दिखती है।
यार कटरीना कटरीना के साथ काम करने का एक्सपीरियंस कैसा था?
क्या? मम्मी मैं निकल ही रही हूँ बस यहाँ से क्योंकि अपना तो harsh limbachiyaa के साथ ही एक्सपीरियंस है।
रुक जा यार रुक जा यार।
मैंने एक आधे घंटे का वो किया था उनके साथ, पूरा स्किट किया था, कॉमेडी स्किट, और बहुत मतलब उनके साथ का तो एकदम कमाल एक्सपीरियंस है।
वाओ।
तो फर्स्ट टाइम मुझे जब उनके उधर से कॉल आई थी तो मैं उस टाइम पे एक फिल्म शूट कर रहा था अपनी, तो मैंने कहा कि मेरे तो बहुत उसका डेट का वो है इशू है, लेकिन मैं क्योंकि मैंने पहली फिल्म सिंह इज़ किंग देखी थी, तो इसलिए मैं अक्षय कुमार और कैटरीना कैफ को बड़ा हो, तो मैंने कहा यार मेरी तरफ से उनको रिगार्ड देना और ऐसे रिस्पेक्ट वे में हाथ जोड़ के कि अभी थोड़ा सा मेरा इधर मसला चल रहा है, बाकी इसको करते के साथ ही अगर उन दिनों कुछ होगा तो हम डेफिनेटली कुछ कर लेंगे।
अच्छा।
फिर मुझे दोबारा से कॉल आई कि ऐसे ऐसे बात है कि अमित देख लीजिए अगर है तो टाइम तो फिर हम करते हैं। मैंने कहा ठीक है कर लेते हैं, आप कैटरीना जी से बात करो यार मेरी, भाई कैटरीना जी से बात करेंगे।
करवाई?
तो उन्होंने मुझे कहा ठीक है अमित हम आपकी पाँच बजे कैटरीना जी से कॉल कराते हैं। मैंने कहा ठीक है। अब हम उस टाइम पे एक जो मैं शूट कर रहा था उसकी एक लोकेशन की रेकी करने गए थे, तो मेरा फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट था हाँ, गाड़ी में।
ओह।
तो मुझे वहाँ से कॉल आता है कि अभी आपकी पाँच मिनट बाद हम बात कराएंगे, साथ में बैठे हैं चार पांच लड़के। मैंने कहा भाई कैटरीना की आवाज़ कौन कौन सुनना चाहेगा?
ओहो।
लड़के जो सबसे पहले जो ड्राइविंग पे भाई मुझे तो यहाँ से बहुत आराम से अच्छी आ जाएगी, पीछे वालों से पूछ लो वॉल्यूम बढ़ानी है कम करनी है।
क्या बात है यार।
तो मैंने कहा सुनाऊंगा दो सेकंड ही बस, हेलो से ज़्यादा कुछ नहीं सुनाने वाला। तो मैं मैंने कहा थोड़ी प्राइवेसी भी रखनी पड़ती है यार। फ़ोन आया तो फ़ोन आया तो उधर से जैसे उन्होंने बोला हेलो अमित, तो जैसे लड़कों ने अरे भाई भाई का नाम बोल रही है यार, हेलो अमित, ठीक है भाई बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया, ऐसे करते थोड़ी सी एक दो सेकंड और सुनाई लड़कों को, और फिर तो मैं फ़ोन पे आ गया वापस। मैंने कहा नहीं अब थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए, बात होनी चाहिए। तो अपने वाले कॉल दे यार स्पीकर, एक बार तो ऐसे, एक एक बार तो ऐसे बुलवा दे, कुछ तो बुलवा दे। तो बात हुई, फिर उन्होंने कहा कि हम क्या कर सकते हैं, मैंने कहा मैम ये कर सकते हैं, मैं लिख कर आपको देता हूँ एक दो दिन में। मैंने फिर लिख के दिया, उनको कॉन्सेप्ट बहुत पसंद आया और फिर हम शूट करने गए, जब हमने यहीं पे बॉम्बे में ही शूट किया था, तो वो भी एकदम अलग एक्सपीरियंस था उनके साथ ना।
अच्छा।
बड़े उनकी एक चीज़ बहुत अच्छी है, वो बहुत प्रोडक्शन में इन्वॉल्व होती हैं,
अच्छा।
ओ।
वो एडिटिंग में भी इन्वॉल्व थी, हर एक चीज़। अक्षय सर का भी है ऐसा, अक्षय सर के साथ भी जब मैंने काम किया तो वो मुझे रोज़ एडिट पे बोलते थे अमित ये वाला डब यहाँ पे लगना है, ये वाला डब ऐसा। ये लोग, तभी मुझे लगता है कि इंसान इतना बड़ा कैसे बनता है, कोई तो एक कारण है कि इतना बड़ा बन गया।
यस यस,
सही कहा, सही।
हाँ, हमें दूर से ऐसे लगता रहता है ठीक है यार हार्ड हार्ड वर्क किया होगा, लेकिन हार्ड वर्क के साथ उन्होंने बहुत डेडिकेशन भी दिखाई है, काम से प्यार है उन्हें।
बहुत डेडिकेशन दिखाई है। यस। तो अभी रिश्तेदारों में आपका वट है थोड़ा?
हाँ मतलब रिश्तेदार,
आता नहीं अब तो तू मिलता घर ही नहीं आता, क्योंकि वीडियो जो तेरे चलने लगे, ऐसा होता है ना बीच में मासियां चाची कहती है उन्हें कितने उनसे बड़ा आदमी बन गया है, वो रहता ही है जितना मर्जी।
हाँ मतलब वो वाला तो एक रहता ही है कि आ जा भाई शादी वादी में आएगा तो नहीं आएगा तो ये शादी नहीं करेगी, और, और मैं जाता भी नहीं और कर भी लेती है वो।
क्योंकि उन्होंने झूठ बोला था, तू नहीं आएगा तो करेगी नहीं शादी, और बाद में चला हो गया, गई विदाई हो गई।
हाँ ऐसे ही होता है, ऐसे ही है। एक मेरी बुआ जी थी, वो कहती है मुझसे कि तुझे शादी में आना है, वो कह रही है अगर भाई नहीं आया तो मैं नहीं करूँगी। मैंने कहा मैं तो आऊँगा ही नहीं, तो वो कैसे, मैं बाहर हूँ कहीं पे, मैं उन दिनों तो आ ही नहीं पाऊँगा। सगी बुआ जी नहीं है मेरी, दूर की रिश्तेदारी में, तो नंबर मिल गया था कहीं से उन्हें, तो उन्होंने किया। मैंने कहा बताओ बुआ जी क्या कर सकते हैं, सिलेंडर विलेंडर उठाने आए हैं आपके यहाँ पे, क्या करने आए हैं? नहीं नहीं बेटा तू बस आ जा। मैंने कहा मैं तो बाहर हूँ, मैं तो नहीं आ पाऊंगा, देख ले। वो कह रही है कि मैं शादी नहीं करूँगी। मैंने कहा ठीक है तो मैं नहीं आ रहा, फिर अगले महीने की डेट रखवाओ इसकी कुछ, जब शादी नहीं कर रही अभी तो अगले महीने की कराओ कुछ। शादी भी हो गई, सब हो गया, उसके बालक वालक हैं बढ़िया, अपनी दुनिया में, दुनिया में फिट है, लेकिन वो मेरे ना जाने से शादी नहीं कर रही थी।
मामा भी बन चुके हैं अभी।
<laughs> ऐसे प्रेशर तो बहुत करते होंगे फैमिली वाले।
हाँ ऐसा थोड़ा ऐसा रहता है थोड़ा थोड़ा सा ना कि यार वहाँ चला जाओ, यहाँ चला जाओ, वो कह रहे हैं ऐसे कह रहे हैं। फिर यहाँ तो पूरे कहीं भी चले जाते हैं, कहीं भी चले जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि शादी के जैसा खाना नहीं मिल सकता। वो जो रसगुल्ले का स्वाद शादी वाले खाने का है ना, वो महक एकदम अलग है। और वहाँ की चाउमीन, वहाँ की चाउमीन जैसी चाउमीन नहीं मिल सकती।
और साथ में केले के भी, कई तो हाथ से खा लेते हैं ऐसे, इधर लटका।
हाँ हाँ
भाई बोला जाता है गोलगप्पे वाले से कि शादी वाले जैसे गोलगप्पे हैं तेरे पास, जो रेंट जो दिल्ली में पूछते हैं या कहीं पर भी आप खाने जाते हो कि शादी वाले गोलगप्पे हैं,
हाँ
शादी वाले गोलगप्पे,
शादी वाले गोलगप्पे, उनके शादी का क्योंकि पानी बहुत अच्छा होता है उसके जो गोलगप्पे के साथ मिलता है, सूजी के गोलगप्पे
हाँ सूजी के गोलगप्पे होते हैं। बाकी गरीबी वाले तो बाहर होते हैं जो मोटे मोटे, जिसके साथ मुंह ऐसे हो जाए, शादी में थोड़ा ऐसे रहता है।
हाँ।
तो आपके दोस्त लोग आप सब आप हेल्प करते हैं?
सब साथ में। हमारा शूट करने का तरीका ही बहुत डिफरेंट है।
अच्छा।
अच्छा,
हाँ हमारा ऐसा है कि जितने भी लोग हैं, हमारे जितने भी हम टोटल लोग हैं, कि हमें कोई लोकेशन चाहिए तो हमारे सभी जानने वालों के पास लोकेशन है। क्या चाहिए आपको, गाड़ी घोड़ा। मेरे एक दोस्त ने मेरे को एक हेलीकॉप्टर लेके दे दिया।
हेलीकॉप्टर ला दिया।
हाँ मैंने उसको कहा कि यार एक सीन चाहिए जिसमें से मुझे हेलीकॉप्टर से उतरना है। कह रहे भाई ठीक है, हम कल तक का टाइम तो कराते हैं अरेंज, करा दिया।
मतलब ऐसे हैं कि घर हो चाहे कुछ भी हो, तो हमारा करने का तरीका ऐसा है बहुत ज़्यादा कि भाई इस तरीके से, या कभी जैसे पुलिस परमिशन होती है तो सभी पुलिस वालों के साथ बहुत रिस्पेक्ट वाली चीज़ है कि बड़े रिलेशन ऐसे हैं, तो कभी ऐसे प्रॉब्लम नहीं आती हमें।
अच्छा।
हमारा तो जो मेन चीज़ है वो बस लाइटिंग, कैमरा। एक अब देखो वो तो आपको जहाँ पे भी कोई इंसान अगर आपके साथ काम कर रहा है, अपना टाइम दे रहा है, तो वो तो आपको उसको पे तो करना पड़ेगा। वो आप ऐसे नहीं कह सकते यार तू ये फेवर कर दे, वो नहीं, वो अच्छा भी नहीं क्योंकि हर आदमी को अपना घर चलाना है। लेकिन अगर हमें कोई गाड़ी चाहिए, घर चाहिए, गांव चाहिए, तो पूरे का पूरा गांव ही हम कर लेते हैं। जैसे पूरा गांव करना है, मामा जी को बोल दिया मामा जी आपके गांव में आ रहे हैं, ठीक है बेटा आ जाओ, करते हैं, क्या चाहिए। गाँव में पहुँचते के साथ ही तो आप डिमांड रखो, आप उनसे रात के बारह बजे कह दो कि चील चाहिए, वो चील ला के दे देंगे आपको कि ठीक है बेटा ले तू चील ले ले, और ले। वो मतलब अलग प्यार, मतलब बड़ा ऐसे ही प्यार में ही होते हैं हमारे सारे
कुछ भी मांगो दे देंगे।
और मैंने ये चीज देखी है भाई, ये नॉर्थ में ही है अपने।
जो।
क्या चाहिए बेटा, गाय चाहिए, पंद्रह गाय दे। इधर कहोगा भाई वो चाहिए, मैं पूछता हूँ कि होगा कि नहीं अरेंज,
मेल करो मुझे पहले।
मेल मेल करो हाँ।
क्या क्या रिक्वायरमेंट क्या है, मेल करो। मेल भी नहीं करवाते ना ये।
<laughs>
<laughs>
आपको ये मुंबई का कल्चर कैसा लगता है? आप मुंबई शिफ्ट हो सकते हो कभी?
मेल वाला कल्चर कैसा लगता है आपको कि भाई मेल करो?
सच बताओ तो प्रोफेशनलिज्म तो बहुत है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा है, उस हिसाब से मुझे बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि हमारे वाले तो खिलाड़ी हैं, हमारे वाले तो सो रहे हैं साढ़े आठ बजे, क्या कॉल टाइम आठ आता हूँ चल, तो अपने वाले थोड़े वैसे हैं। यहाँ का ये है कि बोल दिया तो बोल दिया, रहने के हिसाब से, क्योंकि हमारी आदत वैसी बन गई ना, कहीं जा रहे हैं तो बीस बीस तो लौंडे जा रहे हैं हम, यहाँ बीस लड़के कहीं पर घुसाने में एकदम से सामने वाला कहता है क्या हुआ भाई, किससे बात हो गई।
हाँ क्या हुआ, लड़ाई हुई कोई? अरे नहीं,
वहाँ बीस आदमी देख के ऐसे लगते हैं भाई कम लोग हैं साथ में, बीस तीस और रखो, चालीस पचास कहीं चलते हैं तो मामला अच्छा लगता है। तो मैं कहता हूँ यार ये ये भी कम, तो वो नेचर में ऐसा आ गया ना कि कहीं भी जा रहे हैं, कहीं भी घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, हर दूसरा आदमी जानता है। और फिर ऐसे चल रहा है कि फरीदाबाद चल निकल लेते हैं, ग्रेटर नोएडा चले जाते हैं, दिल्ली घूम आते हैं, यहाँ चल, आज उसके पास चल रहे हैं, वहाँ चल रहे हैं, यहाँ चल रहे हैं। यहाँ तो अगर एक आदमी ने एक एड्रेस दिया कि मेरे पास आ जाओ तो कम से कम आज आप निकलोगे, अगले महीने की चौदह तारीख को तो वहाँ पहुँचोगे आप।
इधर तो भाई बारातें लेट हो जाती, लड़कियां भाग जाती है कि तू नहीं भैया, तुम जनरेटर वाले के साथ निकल जाती कि तू तो टाइम पे आया, वो नहीं आया।
मैंने जब आपसे पूछा कि भाई चाय कॉफ़ी, तो आपने बोला कि मैं उपवास करता हूँ, वो भी हर मंडे। आप पहले से ही इतने धार्मिक थे?
बचपन से दादी जी का बड़ा इन्वॉल्वमेंट रहा। मेरी दादी जी ने मुझे बड़ी पूजा पाठ में लगाया। बचपन में मैं बाबा मोहन राम की पूजा करता था, राजस्थान में टेम्पल है उनका। फिर मैंने राम जी हनुमान जी की भी बड़ी एक समय पे बहुत ज़्यादा पूजा करी है। अब दो साल डेढ़ साल से मैं शिव जी जी के बड़े करीब हूँ, भोलेनाथ जी के। वो मुझे ऐसा लगता है कि जो आपका ना समय के हिसाब से जो प्रभु में आस्था है ना, उस समय के हिसाब से आपका प्रेम दूसरी तरफ आकर्षित होता रहता है।
हाँ।
जब मैं राम जी जी की बड़ी पूजा करता था तो मैंने हमेशा महसूस किया कि बड़ा वो जैसे उनका जो जीवन का संघर्ष रहा, अकेलापन जितना उन्होंने देखा, वो मैंने भी बड़ा उन दिनों में देखा कि हाँ यार।
हाँ।
और जैसे मुझे ग्रेजुएशन के टाइम पे जब कोई राह नहीं मिलती तो गुस्सा बहुत आता था, तो मैंने हनुमान जी की बड़ी पूजा करी तो उन्होंने मुझे बड़ा काम डाउन किया।
हाँ।
तो अब मेरा ना पिछले कुछ सालों से बड़ा लगातार ये नेचर था, बड़ा हेल्पिंग सा नेचर हो गया। मैंने देखा है कि कोई भी छोटी सी बात मेरे पास लेकर आ जाता है, मैं सीरियस हो जाता हूँ, कैसे तेरे ऐसा क्यों हुआ तेरे साथ ऐसा। तो इसलिए भोलेनाथ जी मेरी लाइफ में एंटर हुए हैं, क्योंकि सबसे बड़े युद्ध तो वही लड़ा सकते हैं, उनसे बड़ा युद्ध कोई नहीं लड़ा सकता आपको।
बिल्कुल सही।
तो वो जब से एंटर हुए हैं मैंने देखा है कि इतनी बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं, इतनी बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं और फिर सोल्व हो जाती है। मैं कहता हूँ ये तो आप ही कर सकते हो, तो और वो कोई नहीं कर सकता। मेरी दादी जी की तबीयत बड़ी ख़राब रही थी, मैं दादी के बड़े करीब हूँ, तो वो वेंटिलेटर पे थी और डॉक्टर ने कह दिया था कि नहीं हो सकता, अभी लास्ट है, बिल्कुल ऐसे में नहीं हो सकता।
अच्छा।
उन दिनों मुझे किसी ने कहा था कि आप शिव जी जी को जल चढ़ाएं, दूध चढ़ाएं, तो मैंने जल दूध जब से उनको चढ़ाना शुरू किया था मेरी दादी ठीक हो गई थी, इसलिए उनको महाकाल भी कहा जाता है। और मेरा ये पर्सनल मानना है कि जब आपके परिवार में किसी की बहुत तबीयत खराब हो, ज़रूर भोलेनाथ जी की पूजा करें, क्योंकि वो ही एकमात्र ऐसे हैं जो मृत्यु वाले व्यक्ति को भी वापस जीवन दे देते हैं, समय बढ़ा देते हैं।
हाँ।
देखो मृत्यु निश्चित है, जो आया है जो आया है वो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, मृत्यु तो निश्चित है।
भोले बाबा जी का मैंने ये देखा है कि जब आप उनसे कुछ मांगते हैं ना, वो सबसे पहले देते हैं आपको, ये बताने के लिए कि इसकी जीरो वैल्यू है।
वाह,
हम्म।
क्या तुझे फेम चाहिए, ले ले, क्या करेगा, क्या करेगा, मोह को पाल के क्या करेगा, कुछ हासिल होना है, नहीं होना। ठीक है, जीवन का जरिया है, क्योंकि उनका तो कहना ही है कि आप समाज में अपने चरित्र का इम्पैक्ट डालो।
हम्म।
हम सब एक सेवा के लिए आए हैं, बस हम एक सेवा कर रहे हैं। जो ये आपका हंसाना भी है, ये एक सेवा में है, और ये उन्होंने ऐसे ही लिख रखा है कि आप हंसाने के जरिए सेवा देंगे।
सेवा है। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड।
और इतने लंबे इसलिए टिके हुए क्योंकि आपके कर्म बड़े अच्छे, नहीं तो अगर आपके कर्म खराब होते पता भी नहीं लगता। मैं भी मैं भी चार लोगों से ऐसे पूछ रहा था ये कौन है, अरे ये वो थे, कहाँ यार मुझे तो याद ही नहीं है।
हाँ। हाँ।
लेकिन आज के टाइम में कोई एक बार में बोलता है एकदम से कहते हैं अरे वो यार, अरे हाँ यार वो तो बहुत कमाल है, क्योंकि वो आपके कर्म इतने अच्छे हैं तो कभी बाबा ने उसको बिगड़ने नहीं दिया आपके साथ, उसके साथ रखा।
सही बात।
तो वो सबसे पहले आपको जो चाहिए होता है वो दे देते हैं, ये बताने के लिए देखिए इसकी कोई वैल्यू नहीं है जब तक तू सोसाइटी पे कुछ अपना इम्पैक्ट नहीं डालेगा। सोसाइटी में इम्पैक्ट डाल, सेवा कर। जब आप वो वैल्यू ऐड करते हैं ना, और जैसा वो चाहते हैं आप वैसा ही कर रहे हैं, वैसे तो होगा भी ऐसा ही कि जो वो चाहेंगे वही होगा, लेकिन आप इसका अपने निजी जीवन पर बड़ा फ़र्क देखेंगे। आप महसूस करेंगे कि हाँ, जैसे जब दादी जी के बाद फिर मैंने डिसाइड किया कि वैसे तो मैं कुछ भी नहीं हूँ, छोटा सा आदमी हूँ, लेकिन मैं सोमवार का व्रत रखूँगा पूरी ज़िंदगी भर भोलेनाथ जी के लिए, जिससे कि मैं सोमवार का दिन अपने जीवन में, मंगलवार का दिन उसलिए रखूँगा कि अपने दिमाग को शांत रखूँगा इन चीज़ों से बचने के लिए कि आज यहाँ जाना है, आज ये काम करना है, कल ये करना है, शूटिंग है, दुनियादारी है, नहीं।
अच्छा।
सोमवार का दिन मैंने ऐसा रखा कि मैं उस दिन रिलैक्स रह के घर पे बैठ के व्रत रख के सोचूंगा कि मैं क्या अच्छा कर सकता हूँ, ऐसा वो कर सकता हूँ। तो ये मैंने एक डिसीजन लिया है।
तो आप हर सोमवार को
कहीं भी रहो।
कहीं भी रहता हूँ तो सबसे पहले तो दिन की शुरुआत ऐसे होती है, उठना, शिवलिंग पे दूध चढ़ाना।
अच्छा।
ये कहीं भी होता हूँ, आज जैसे सेंटा क्रूज था वहाँ पे कहीं भी जाता हूँ, ग्यारह ज्योतिर्लिंग किया मैंने, हाँ बारह बारहवा लास्ट है जो हम इस महीने के एंड में कर देंगे, एक साल में किए हमने।
ओ वाह।
अरे वाह।
अच्छा, बारह महीने में बारह ज्योतिर्लिंग।
केदारनाथ वगैरह गए हो?
केदारनाथ जी गए, सोमनाथ जी गए, नागेश्वर जी गए, महाकालेश्वर जी गए, रामेश्वरम जी गए, फिर त्र्यंबकेश्वर जी, घृष्णेश्वर जी और भीमाशंकर जी, काशी विश्वनाथ जी, परली बैद्यनाथ जी, और जो दो मिलकर भी बनते हैं ओमकारेश्वर और ममलेश्वर, वहाँ पर भी होकर आए। और, और, और क्या नाम है, औंधा नागनाथ जी भी गए हम।
अभी लास्ट क्या रहता है?
मल्लिकार्जुन,
मल्लिकार्जुन।
अच्छा।
आंध्र प्रदेश। अब मेरे खुद ही दिमाग में आ रही है कि यार लास्ट एपिसोड अपलोड करके अगले दिन या दो दिन बाद, एक दो दिन बाद निकल जाएंगे। तो वो चाहते ही थे कि पहले अपलोड कर कि एक मोटिवेशन ले लाइफ में।
यस।
हाँ यार नहीं।
नहीं यार भाई, बहुत इंस्पायरिंग जर्नी है आपकी। भाई जाने से पहले अपनी ऑडियंस को बता दो।
SSC 12 अक्टूबर को पहला एपिसोड आ रहा है, या जब तक ये पॉडकास्ट आएगा तो 12 अक्टूबर के बाद ही आएगा। 12 अक्टूबर को पहला एपिसोड आएगा और जितने भी चार एपिसोड आएंगे टोटल, पहले के एपिसोड के एंड में सेकंड एपिसोड की डेट आएगी, सेकंड के में थर्ड की, मतलब हर बार बता दिया जाएगा कि अब फर्स्ट इतने को आ रहा है, सेकंड इतने को, थर्ड को, फोर्थ को इतना। बस देखिएगा और अगर हो सके तो अपने दोस्तों को भी दिखाइएगा। Thank you so much, नमस्ते।
Thank you so much guys. ये थे हमारे साथ amit bhadana.